समादरीय दरुशक विन प्रुषत्म मास माहात्मय को प्रवचन सिन्खाला मां यहारु सबयमा हारदेग स्वागत एबं अभिबादन। हमी लें इजो प्रवचन सिन्खाला मां अध्याए 20 को कथासार परथुदगर्ये का थियों. जहां प्रुषत्म मैना को उपाचना गर्दा पाप्त हुने पुन्य का बारे मां विवेचन भाये का थी। आजय को बसाई मां अध्याई एक काईश को कथासार पखतु गरने चौ। आउनों शिरम इस अध्या के पिशे बखतु क्या कथार आये चौ। नईमी सारने चतमा सुता नामा पोगराणेक रिशियर को सभामा मार्शी बालमी केले राजा देड़ धन्वालाई बताउनों भयेगो पुर्षत्म भगवान को पुजा बिदी बारे थब पाष्ट पारदय बंदय हुनोंच। ये रिषय सवरारू पुर्षत्म भगवान को सुन को प्रतिमां बनायर पुजा गर्नों पर्षा बनने जुन कुरा मैले अगी हुन अगी लोग अध्यायमा भने गो थी तेशकु पनि बिदान चा। बीदी पूर्वाग गर्णों पर्छा, येसका लागी प्रतिमालाई स्वर पर्थम, अग्नी मा ततायरा पंच गव्यरा सुद्धो जली स्नाहन गराऊनों पर्छा ये देवी धार्मे गर्ण्थाओर मा प्रतिमा आठकिस्यम का चीजबाटा बनाऊनों सक्किने कुरा उलिवाय काशन। एस मार ढूंगा को पनी बनावना सकेंच, काटको पनी बनावना सकेंच, फलाम को पनी बनावना सकेंच, लिपेर पनी बनावना सकेंच, लिखेर पनी बनावना सकेंच, ते बालुबा को पनी बनावना सकेंच, रर मन को पनी बनावना सकेंच, रर सुन को अर्थार मनी मानिक् एस बाय का चीजबाट प्रतिमा बनाऊना निशियत गरिये को छा, कते कते धलोर, पितल, तामा, कास, चिलावर, आधिबाट पनी प्रतिमाहरू, अर्थार मृतिहरू बनाये को देखिन छा, तर ती बारे सास्त्रमा उल्लेक बहे का छाइनन, तेसले तेस्ता चीजबाट नब बनाऊदा नही रांवर भूंच, किन बने ज़सले सास्त्रमा लेखिको विदी, विपरितको काम गर्च उसले शिद्दी र गतिप्रापत हुधयना बन्ने कुरा गितामा स्वयम भगभान कििश्टन लेने उल्ल्लेक गरिगा साक्षान, तेसले प्रतिमा बनाऊंदा सास्त कमा उल्लेघभय का चीजगा नाइ बनाउनु पर्चा, रपुजागर्णों अगे तेसलाइ आगमा तताउनु पर्चा, रमा ते उल्लेघभय अनुसार, पंचा गव्यर शुद्दो जल्ले स्नान गराई प्रान प्रतिष्टागरेरा मात्र फुजागर्नु पर्ष़णु अन्यता त्येश्ट प्रतिमा मा सामन्य वाउतिव पदार्थबाइक के वैपार 본 रही रही । त्ये सिंप्रतिमा ज्यतिर मे बनन संख रही । किने कि तेस्ता मुर्ति वा प्रतिमा मा भगवान को बास गरना भगवान ले बास गरना हो देन। तेसले तेस्ता चीज पहले जस्तो थियो तेस्ता ही रहांच। मुर्ति मा भगवान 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 भगव चल प्रतिमा भा मुर्थि हह वह पुजा गर्नी बोह ऑखे रा पुजा को थां मार लागनी अगीपछि इस फाइदी जात्यों तही थां मार राखनी प्रतिमा भाम जाल प्रतिमा बनिंच सभाओ को च्ल है one kote मूर्थिवा परतिमा मूर्थिवा प्रतिमा चल मूर्थिवा फुजा गर्णी परतिमाओ तेसले चल मूर्थिवा प्रतिमा भए प्रत्य एक पटक पुजा गर्णु आगी प्राण प्रतिष्ठा गर्णु पर्षा अचल भणे एक पटक गर्णु पर्दाइट। प्राण प्रतिष्ठा भने को निर्जी पदार्थमा बैदिक मत्रद्वारा प्राण को प्रतिष्ठापन गरने बिदान हो, तर साली ग्राम को छव भने, साली ग्राम को पुजा गरनों छव भने, प्राण प्रतिष्ठा गरनों परदैन, किना कि साली ग्राम भने का साच्छा भगवान को ज्योतीर महे प्रतिनिधी मानिये को छा भगवान लाय तुल ईसी को पत्थर बन्नुपरने श्राब पर्य परे पस सली ग्राम को रूप मां चैहे अबत्रित हुना था लें काउन। जब भगवान ले तेस्ते काराम बस तुलशी को पत्थर बन्नोपने श्राब पर्यो तेती वेला भगवान ले तुलशी ले भने का थे ठेक शा देवी तिम्रो श्राब शिरो पर्च तिम्रो शरीर काली गंडगी बने र लोकोश्यवा गर्ने छ तिम्रो शरीर काली गंडगी तुलशीको शरीर कालीगण्ड की बने रायक होण। उनको कपाल तुलशीको विरुवबने रा अम्रे को होण। प्राणा प्रतिष्टा गरी सगे पाँअर। प्रस्वत्सटिन नमुट्ण को पिर बागवान को धियान गर्नुटे. तेस्पसी मनला थीर गरी भगवान को सोड़सो पचार ले पुजागर्नों पर्षार। शोड़सो पचार भणेगो सोर किसमली पुजागर्नी विदान हो इनमा आशन, पाध्य, अर्ग्य, आज्मनी, पुनराज्मनी, पंचाम्रित, सुद्धो जल, गंगा जल, कर्दो बर्थन, चंदन, अक्षेता, फुल, माला, जने, शुपारी, पान, बस्त्र, भेटी, धुब तिनेई चीजको बैदिक मंत्र र पाउराणिक सुलोक पडे र चड़ानु पर्छा, किना बने तिहां भगवान को तुति, प्रार्थना र समर्प्रम उल्लेख भाईका होंचा, ओईने त्यस्वा संभाव हुन्ना बने त्यतिके चड़ाउन पनी शकीन चा, तर पूलरुम श्रद्दार भक्ति बने हुनई पर्चा, चुर्ष पचादले पुजागरी शकेपछी, उनका नाम मत्र द्वारा अंग पुजागरनु पर्चा, अंग पुजाब रने को पेताला देखी शीर सम्म विविन अंग को पुजाओ, एति बेला भने नाम मत्रले पुजागरने प्रत्येक नाम को पचाडी चतुर्थें तर लगारे पुजागर्णु पर्णे हुँच्छुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु तेस्वाची विश्णो सस्रा नाम पड़े रा तील चड़ाय रा छेमा मांगनू पर्छा जचलाई तील हवन भनीन छा एसो गर्दा पुजामा के तोटपुट भयको भये पनी दोश लागदाई न भन्ने सास्रिय मान्नेता छा मैना दिन बरी ग्योको अखंड भर्ति भालनू पर्छा तोश संबब न भये पनी पुजाको दिन भाव अबदी भर्त भालनाई पर ने हुँँँछा पुजाको वन्तेमा कुणे तुटी भयको भये खेमा पामुभंदाई पुन प्रार्थाना गरे रा ढ्रोगे रा माफिमागनू पर्छा कि न मने अच्चुत भगवान मात्र हुन उनको नामय अच्चुत चा मानिस ता जती साबदाने अपनाई पने तुटी हुनी संबवाना रांच मानिस बाटा अच्चुत होई न मानिस भगवान मात्र हुचुत तेसले मानिस बाटा तुटी हुन सक्च तो एई दोस्त जान अंजानम भाई का दोस्त नलागोस भनेर माफी मागनो परने हो। एर इसे श्रह रो औ'll छी तो पुरुषट्म महिना पर पुरुरुषट्म भगवान को पुजा गरना शक ने ब्यवताल न वाए। एकर दिन भाईपनी गर्णो पर स तर गर्णा वने सक वर छठाउना हो। जसली शरी पुरुषत्तम भगवान को पूजा गर्ष उसली जीबन बर चोख भोग गरिये अन्तेमा भगवान को धाम मगएर बहन पाऊचल। मौर्षी बालमिगरे राजया देळा धन्तवाला बताऊन्हुएग को नवी ऐए हो युपन्यको रिशी बाक्य हो रिशी बाक्य जुटो हुँदाइना जुटो हुँचा मनेर सोचन पनी हुदैना। ये तो सोचन थालियोगने स्रद्दार विष्वास मा कमी आऊचा। अनि जा स्रद्दार विष्वास मुदैना त्या प्रतिफल पनी पाइचा। आधनियतर सक्विन ये सद्द्दार को मुटा मठी कता सार इन्य हुन। इ प्रसंग बाटा हामी निमन संदेश पाउना सक्चा। मुल तो ये सद्द्दार को संदेश यह हो कि जे काम गरे पनी स्रद्दार विष्वास पुर्भक गर्नू परछ बन्यो। श्रद्दार विश्वास भाई गुंगा मा पनी देवता बेटीन चन। न भाई स्वयम भगवान ने प्रकट भाई पनी काम लाग देन। विश्वास भाई न मने खाय को अउस्वर दिले ता काम गर देन अन्य अमुर्त पक्ष को ता प्रश्णाई केर आयर। तेसे ले कर्मगर्दा पुजा मात्रे भाई ना कुने इपनी कर्मगर्दा खेरिमा पहला स्रद्दा होन। पर्श तेसे विश्वास भाई होन। यो काम पुर्टी मा गर्षू काम पटी स्रद्दा यो काम पुरा गर्षू यो काम ले मला प्रतिफल देंच वन्ने विश्वास बाइर कर्म गर्णो पर्ष एदी स्रद्दार विश्वास भाय नवने कर्म अधूर हुँँचा कर्म अधूर भवने फल पने अधूर हुँचा ये सद्ध्या को प्रसंगहुदी दीको स्वंदेश इने हुन आधने दर्शक्विन इने प्रसंगहुद साथे अजले विदा चांचू हस्त विदा दिनूस नमस्कार